Small and mid cap stocks क्यों गिर रहे हैं? लास्ट अगर एक हफ्ते में हमने देखा है तो small and mid cap indices जो है वो अराउंड सेवन टू टेन परसेंट नीचे आए हैं। तो इसके पीछे के रीजंस क्या है, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अब स्पेसिफिकली uh, uh, कुछ uh, ये जो स्टॉक्स होते हैं small and mid cap side के स्टॉक्स, यहाँ पे ऑपरेटर्स की एक्टिविटी बहुत ज्यादा शुरू रहती है। मतलब with low volumes they can manipulate the prices. तो अल्टीमेटली ये जो एक्सेसिव स्पेकुलेशन है इसको कर्ब करने के लिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने कुछ रूल्स uh, बनाए हैं और उन्हीं रूल्स के वजह से मार्केट ने थोड़ा सा ज्यादा ही निगेटिव रिएक्शन देना शुरू किया है। तो ये रूल्स क्या है और सही में इसका इंपैक्ट जो है, जो स्टॉक्स पे हमें दिख रहा है, ओवरऑल इंडाइसेस पे दिख रहा है, वो कितना जस्टिफाइड है नहीं है, वो अंत में हम थोड़ा सा उसको कंक्लूड करने की कोशिश यहाँ पे जरूर करेंगे। सो, बीएसई का कहना है कि जो स्टॉक्स लास्ट सिक्स मंथ्स में सिक्स टाइम्स बढ़े थे, जो स्टॉक्स लास्ट बारह महीने में ट्वेल्व टाइम्स बढ़े थे, जो स्टॉक्स लास्ट टू इयर्स में ट्वेंटी टाइम्स बढ़े थे, जो स्टॉक्स लास्ट थ्री इयर्स में थर्टी टाइम्स बढ़े थे, ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स बीएसई को नजर आ रहे थे। तो उन्होंने बोला कि भाई ये जो प्राइस स्पेकुलेशन है इसको एक्सेसिव स्पेकुलेशन को कर्ब करने के लिए कुछ रूल्स बनाने पड़ेंगे। तो उन्होंने कुछ रूल्स बनाए। तो उन्होंने ये कहा है कि जो जो स्टॉक्स ट्वेंटी परसेंट सर्किट लिमिट में होंगे, वो जो स्टॉक्स है जो मतलब लास्ट सिक्स मंथ में सिक्स टाइम्स वगैरह भी बढ़े हैं, तो they now can go up one point six times, मतलब एक हफ्ते में मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट वो स्टॉक्स ऊपर जा सकते हैं। uh, अगर एक महीने में हम बात करेंगे तो मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट वो स्टॉक्स ऊपर जा सकते हैं और एक क्वार्टर में वो स्टॉक्स टू हंड्रेड परसेंट ऊपर जा सकते हैं जो ट्वेंटी परसेंट के सर्किट लिमिट में है। तो इसका अब आप बोलोगे यार ये कौन सी, मतलब ये कैसा कर्व है कि जहां पे एक हफ्ते में सिक्सटी परसेंट के रिटर्न्स अलाउड है या फिर एक महीने में हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स अलाउड है या फिर एक क्वार्टर में टू हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स अलाउड है। बट अल्टीमेटली अर्लियर लेवल्स जो थे वहां पे जिस तरीके के स्पेकुलेशंस चल रहे थे, तो एटलीस्ट वो स्पेकुलेशंस थोड़े से कर्ब डाउन करने की कोशिश बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से यहाँ पे होती हुई नजर आ रही है। अब ये सही में कितना इंपैक्ट होगा that we will have to take. But market क्या होता है, मार्केट जब ऐसी सारी ऐसी कुछ न्यूज आ जाती है बाहर तो इमीडिएटली उसका एक एडवांटेज लेने के लिए सामने आ जाता है। And that's what we are seeing currently the market is doing. तो स्मॉल और मिड कैप में जो फॉल ज्यादा हो रहा है compare to large cap, because large cap में तो ऐसा कोई रूल उन्होंने लाया नहीं है और वैसे भी लार्ज कैप्स ऐसे मूव भी नहीं होते। तो small and mid cap, specifically small cap की अगर हम बात करेंगे तो लो वॉल्यूम्स के साथ भी स्टॉक्स को सर्किट लगता है एंड that particular thing जब ऑपरेटर्स हो, स्पेकुलेटर्स हो, एक कार्टल बना के ये सारी चीजें करते हैं तो शायद ये सारी चीजें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को सही नजर नहीं आ रही है। And that's why they said कि भाई हमने जो स्टिपुलेटेड प्राइस लिमिट रखी है उसके अंदर ही ट्रेडिंग होगी, उसके ऊपर आपका स्टॉक नहीं जा सकता, वहाँ पे सर्किट्स फिल्टर्स लगाए जाएँगे एंड that excessive speculation उसको हम संभाल लेंगे, उसको कर्ब कर देंगे। That is the idea Bombay Stock Exchange is having. और इसीलिए ये ओवरऑल uh, जो मार्केट ने एक इमीडिएटली निगेटिव रिएक्शन दिया है, specifically small and mid cap में, ये ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है। सो अल्टीमेटली एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर, एक तुच्छ प्राणी अगर हमें बनना है तो अगर वो कंपनी अच्छी है, उसके फंडामेंटल्स अच्छे हैं, अर्निंग विजिबिलिटी अच्छी है, अर्निंग्स का पोटेंशियल भी अच्छा है, ग्रोथ भी काफी अच्छी नजर आ रही है, एंड ये पर्टिकुलर चीजों में, मूवमेंट्स में without any proper bias towards the action from the company, अगर ऐसे मूवमेंट्स हो रही है स्टॉक्स में तो it's better to avoid, because ultimately एक ये सारी जो डिस्कशन हो रही है वो रिटेल इन्वेस्टर के point of view, point of view से हो रही है, because uh, उस इन्वेस्टर को ये सारी चीजें पता नहीं चलती और अल्टीमेटली उसी के गले में ये सारी uh, चीजें उतारी जाती है और अल्टीमेटली जो लॉस होता है किसी इन्वेस्टर का वो रिटेल इन्वेस्टर का होता है। एंड that's what SEBI का भी वही ऑब्जेक्टिव होता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो, कि भाई ये रिटेल इन्वेस्टर्स इससे बचे रहे, सो that जो लॉन्गेटिविटी है इस पर्टिकुलर ओवरऑल कैपिटल मार्केट की वो काफी अच्छी रहे, पार्टिसिपेशन बढ़ता रहे, लोग अननेसेसरीली डीमोटिवेट ना हो जाए इन सब चीजों से। So it's a good move, but more required on this front, because ultimately ये जो, यो, ये जो भी कर्व्स रखे ये भी मुझे लगता है still they, there is a scope for speculation, because ultimately अगर एक क्वार्टर में आप 200% तक की राइज, uh, मतलब वहाँ पे अलाउ कर रहे हो, so definitely I think that could be, मतलब थोड़ा सा और ज्यादा एक्शन स्ट्रिक्ट होना जरूरी है। अदरवाइज यार ये 20% से 10%, 5%, 2% के सर्किट, उससे भी ये सारी चीजें हो सकती है अच्छे से manage. I don't know what's the problem, if there are any other nitty-gritties, अगर कुछ है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। But if you feel that कि we are doing a good job, तो investyadnya डॉट इन को विजिट करना मत भूलना दोस्तों। गोल्डन uh, विक्ट्री जो ओलंपिक में हमने देखी है, स्पेसिफिकली uh, एथलेटिक्स में फर्स्ट गोल्ड, सो गोल्ड ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है हमारी वेबसाइट investyadnya डॉट इन पे। uh, इस बार 3 साल के मॉडल पोर्टफोलियोज पे 50% का डिस्काउंट वहाँ पे रखा है to enjoy this particular achievement by Indian athlete. So please visit investyadnya dot in और वहाँ जाके गोल्ड ये Promo Code यूज कीजिए और 3 साल का मॉडल पोर्टफोलियो पे आपको 50% का डिस्काउंट मिलेगा। जरूर इसका लाभ उठाइएगा दोस्तों। तो आशा करता हूँ आप investyadnya डॉट इन को जरूर विजिट करेंगे। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।